हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों एक दिग्गज बैंक है, ठीक है, जिसने अपने Q1 के नंबर अभी हाल फिलहाल में शो किए हैं, ठीक है। तो देखेंगे किस प्रकार से शो किए हैं। और इस बैंक की भी जो फंडामेंटल कंडीशन है वो बहुत स्ट्रांग है। ये भी दोस्तों प्राइवेट इंडस्ट्री से, मतलब प्राइवेट इंडस्ट्री से बिलोंग करती है ये बैंक भी, ठीक है। सबसे बढ़िया बात ये है, मतलब दोस्तों वही H D F C, Kotak Mahindra वाली लिस्ट में ये बैंक आती है। मतलब दोस्तों अगर देखा जाए, ठीक है, तो Stock का प्राइस है सात सौ छब्बीस रुपये और इसका बावन बिग का हाई अगर आप देखेंगे तो आठ सौ छाछठ रुपये, ठीक है। मतलब काफ़ी अच्छा रिटर्न इस Stock ने हमें लॉन्ग टर्म में दिया हुआ है। जैसे कि पाँच दिन की मैं परफॉर्मेंस की बात करता हूँ तो देखिए रिजल्ट का जो इम्पैक्ट है पहले ही हमें देखने को मिलता है। छः परसेंट का रिटर्न हमें पाँच दिन में इसने दे दिया है। लास्ट एक साल में देखते हैं क्या परफॉर्मेंस दिया है। गिरावट है चार परसेंट की। पाँच साल की अगर मैं बात करता हूँ तो पाँच साल में मात्र इकतालीस परसेंट का रिटर्न है। लेकिन अभी आप देखेंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा। यहाँ पर देखिए लगभग इक्कीस हज़ार चार सौ परसेंट का रिटर्न है, ठीक है। और ये बैंक मार्केट में काफ़ी पुरानी है, ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको देखने को मिल रहा है। पेंडेमिक के समय दोस्तों काफ़ी नीचे तक आया था, एक अपॉर्चुनिटी मिला था, ठीक है। और उसके साथ ही अगर आप देखें तो अभी भी हमारे पास एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि हम इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों काफ़ी बड़ा नाम है इस बैंक का, ठीक है। और मार्केट में ये परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा दे रहा है। अब देखते हैं इसके Q1 के नंबर किस प्रकार से इसने शो किए हैं। तो चलते हैं इसके ऑफिशियली पीडीएफ के ऊपर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, हम आ चुके हैं कंपनी के कंसोलिडेटेड वाले नंबर के ऊपर, ठीक है। और वैल्यूएशन लेक्स में इसको हम करोड़ में कन्वर्ट करेंगे। पोर्शन बता देता हूँ, जून इक्कीस, मार्च बाईस और जून बाईस, क्यू वन, क्यू फोर और क्यू वन का नंबर है, ठीक है। तो देख लेते हैं सबसे पहले टोटल इनकम, ठीक है। अब टोटल इनकम दोस्तों, कंपनी इनकम कमाती है ये रिटर्न से भी, ठीक है, और इंटरेस्ट से भी, और इंटरेस्ट अपने कस्टमर को देती भी है, ठीक है। तो टोटल इनकम वाला जो नंबर है वो यहाँ पर है। तो टोटल इनकम हमें कितना देखने को मिल रहा है दोस्तों इस क्यू में अगर आप देखेंगे, ठीक है, सॉरी दोस्तों ये वाला टोटल इनकम है, ठीक है, वो अदर इनकम मैंने शो कर दिया। ये है टोटल इनकम, ये हो रहा है दोस्तों बाईस हज़ार छः सौ छियासी का। मार्च में कितना था तेईस हज़ार का, और जून इक्कीस में कितना था दोस्तों बीस हज़ार का, ठीक है। तो अगर आप देखें तो यहाँ पर क्यू ऑन क्यू बेसिस पे और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे दोस्तों काफ़ी अच्छा नंबर देखने को मिला है। ढाई हज़ार का फैसला है, ठीक है, ढाई हज़ार मतलब इस क्यू में ढाई हज़ार ज़्यादा इसने इनकम किया है। अब आ जाते हैं खर्चे के ऊपर कि कंपनी का खर्चा टोटल कितना देखने को मिला है। तो इंक्लूडिंग प्रोविज़न, अब बैंक के नंबर है दोस्तों तो प्रोविज़न देखना बनता है, क्योंकि बैंक में प्रोविज़न और ग्रॉस एनपीए यही दो सबसे मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट रहते हैं रिजल्ट में, ठीक है। तो इस क्यू में दोस्तों अगर आप देखें तो सोलह हज़ार चार सौ के आसपास का कंपनी का खर्चा हुआ है। मार्च में हुआ था सोलह हज़ार एक सौ के आसपास का, और जून इक्कीस में हुआ था दोस्तों तेरह हज़ार पाँच सौ के आसपास का। तो खर्चा भी दोस्तों जिस प्रकार से नंबर बढ़ा है, टोटल इनकम बढ़ा है, उस प्रकार से रहा है। अब दोस्तों प्रोविज़न को देखते हैं, ठीक है, कि कंपनी का प्रोविज़न अभी देखिए, अभी नंबर ये देखने को हमें मिल रहा है, अभी प्रोविज़न को देख लेते हैं, ठीक है। तो इस क्यू में अगर आप देखेंगे तो 348 का ही प्रोविज़न हमें देखने को मिल रहा है। कितना? 348 का। मार्च में यही प्रोविज़न दोस्तों नौ सौ चौरासी, नौ सौ चौरासी का था और ठीक एक साल पहले जून 21 में यही प्रोविज़न दोस्तों कंपनी का 3327 पर देखने को मिल रहा था। मतलब दोस्तों जो प्रोविज़न है वो बहुत ही बहुत ही कम हुआ है, ठीक है। अब आपको तो पता है कि प्रोविज़न क्या होता है। प्रोविज़न ये रहता है दोस्तों कि इस क्यू में कितना लोन दिया है बैंक ने, ठीक है, जैसे कि अप्रैल, मई और जून में, ठीक है, जैसे कि इस तीन महीने में कितना कंपनी ने मतलब लोन दिया है और उस लोन में से कितनी की रिकवरी हुई, कितने की नहीं हो पाएगी, ठीक है, और हो जाएगी तो ठीक है, नहीं तो हम भूल जाएंगे। तो हमें सबको दिखाना पड़ेगा, अपने शेयर होल्डर को, अपने इन्वेस्टर को, सबको दिखाना पड़ेगा, MARKET को भी। तो ये बैंक ने इतना बताया है तीन सौ चौरासी, ठीक है। मार्च में नौ सौ चौरासी का था और जून में तैंतीस, तै-, तीन हज़ार तीन सौ सत्ताईस का। इनकम उतना ही रहा है, लेकिन इस बार दोस्तों डिफ़ॉल्टर जो लोन है वो बहुत कम देखने को मिल रहा है, तो हमारे लिए ये बहुत अच्छी बात है। अब टैक्स पे हो जाता है, टैक्स पे के पास दोस्तों नेट प्रॉफिट बचता है फॉर द पीरियड. तो इस पीरियड में नेट प्रॉफिट कितना बचा है कंपनी के हाथ में? चार हज़ार तीन सौ उन्यासी का। कितना? चार हज़ार तीन सौ नवासी का, ठीक है। अगर मैं इसको करोड़ में कन्वर्ट करता हूँ, ठीक है, तो करोड़ में कन्वर्ट करने में हमें देखने को मिल रहा है दोस्तों यहाँ पर, सॉरी दोस्तों ये चार नहीं, ये चार लाख अड़तीस हज़ार नौ सौ बाईस है, ठीक है, और यहाँ पर है चार लाख चौंतीस हज़ार ऐसा कुछ, ठीक है। तो करोड़ में कन्वर्ट कर लेता हूँ, ठीक है, मैं सीधी सीधी बात, इसको ज़्यादा मैं भी कंफ्यूज हो रहा हूँ, आपको भी नहीं करता हूँ। तो करोड़ में कन्वर्ट करता हूँ तो चार हज़ार, वो चार, चार हज़ार तीन सौ नवासी करोड़ का कंपनी को प्रॉफिट हुआ है इस क्यू में। मार्च में हुआ था दोस्तों चार हज़ार चार सौ चौंतीस करोड़ का और जून इक्कीस में हुआ था दोस्तों कितना, तेईस सौ चौहत्तर करोड़ का। कितना, तेईस सौ चौहत्तर करोड़ का। तो सालाना तौर पे आप देख सकते हैं प्रॉफिट में कितना जंप है, प्रॉफिट में बहुत शानदार जंप है, ठीक है, देखने को हमें मिल रहा है, अ, सालाना तौर पे, लेकिन क्यू ऑन क्यू बेस पे नरम है। तो यही दोस्तों हमें क्या देखने को मिला है, यही हमें पार्ट आईसीआईसीआई बैंक में भी देखने को मिला है, यही पार्ट हमें कोटक में भी देखने को मिला और यही पार्ट हमें एचडीएफसी बैंक में भी देखने को मिला है, ठीक है। मतलब सालाना तौर पे बहुत अच्छा जंप है, प्रोविज़न सभी का कम हुआ है, सालाना तौर पे प्रॉफिट बहुत अच्छा निकला है, लेकिन क्यू ऑन क्यू बेसिस पे जो, अ, प्रॉफिट है वो कम देखने को मिला है। तो इससे हमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि प्रोविज़न सुधरा है, ये बहुत अच्छी बात है। अब हम आ जाते हैं दोस्तों ईपीएस के ऊपर। तो कंपनी का ईपीएस हमें इस क्यू में देखने को मिल रहा है चौदह रुपये सत्ताईस पैसे का।
मार्च में देखने को मिल रहा था चौदह रुपये चालीस पैसे का और जून इक्कीस में देखने को मिला था सात रुपये उनहत्तर पैसे का, ठीक है। तो सालाना तौर पर ईपीएस भी बढ़ा है और जो क्यू ऑन क्यू बेसिस पे ईपीएस भी कंपनी का कम हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये स्टैंड अलोन वाले नंबर हैं, ठीक है। इसमें हम देख लेते हैं दोस्तों कंपनी का ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए कितना दिया है, क्योंकि दोस्तों कंसोलिडेटेड वाले नंबर के ऊपर नहीं दिया है, ठीक है। तो ग्रॉस एनपीए की अगर मैं बात करता हूं दोस्तों, ठीक है, ये वाला पोर्शन आप देख सकते हैं, ये परसेंटेज में है और ये अमाउंट में है, ठीक है। तो अमाउंट देखने को मिल रहा है हमें इक्कीस हज़ार छत्तीस का। इसको अगर हम करोड़ में कन्वर्ट करते हैं दोस्तों तो दो हज़ार एक सौ तीन करोड़, ठीक है। ये प्रोविज़न है कितना, दो हज़ार एक सौ तीन करोड़ का। और उसके साथ ही अगर हम देखें, ठीक है, सॉरी दो हज़ार तीन सौ नहीं, दो हज़ार दो सौ दस करोड़ का। और मार्च में कितना देखने को हमें मिल रहा था दोस्तों, मार्च में यही प्रोविज़न हमें देखने को मिल रहा था इक्कीस हज़ार आठ सौ बाईस का। अगर मैं इसको करोड़ में कन्वर्ट करता हूँ, ठीक है, तो दो सौ अठारह करोड़ का। हम शुरू की तीन वैल्यू ही पकड़ रहे हैं तो दो सौ अठारह करोड़ मान लेते हैं। और जून इक्कीस की अगर मैं बात करता हूँ तो वहाँ पर दोस्तों हम जो है उसको राउंड फिगर में हम पच्चीस हज़ार नौ सौ पचास मान लेते हैं। मतलब दोस्तों कंपनी का जो प्रोविज़न था वो दो सौ पचास करोड़ का था। तो आप देख सकते हैं जो ग्रॉस एनपीए है, ठीक है, वो बहुत ही अच्छी कंडीशन में कम हुआ। ये पूरे साल भर का अमाउंट रहता है, ठीक है, ये साल भर का अमाउंट है कि, ठीक है, ये, ये पूरे साल भर में इतना यहाँ पर अमाउंट इकट्ठा हो चुका है जो हम भूलने को तैयार हैं बैंक का, ठीक है, मतलब इतना डिफ़ॉल्ट में चले गया है। तो जून इक्कीस वाले साल में दोस्तों कितना था, ढाई सौ करोड़, और जून बाईस वाले साल में दो सौ दस करोड़, ठीक है। और मार्च तक कितना था, दो सौ अठारह, ठीक है। तो ये कम हुआ है, मतलब दो सौ अठारह का कितना आ गया, दो सौ दस आ गया, मतलब थोड़ा सा रिकवरी हुई है, मतलब आठ करोड़ के लोन की रिकवरी हो चुकी है। अब वो कहीं से भी हो सकती है दोस्तों। तो ये देखा गया ना तो दोस्तों ग्रॉस एनपीए, ठीक है, बहुत अच्छी तरीके से क्या हुआ है, रिकवर हुआ है, ठीक है। परसेंटेज में भी देखेंगे तो टू पॉइंट सेवन सिक्स परसेंट था इस क्यू में, और मार्च में two point eight two percent था, और जून इक्कीस की अगर मैं बात करता हूँ तो three point eight five percent देखने को हमें मिल रहा है इस कंपनी का, ठीक है। तो देखा जाए तो बहुत अच्छा नंबर हमें देखने को मिला है इस बैंक का, ठीक है। तो बैंक का नाम क्या है, बैंक का नाम है दोस्तों एक्सिस बैंक, ठीक है। तो ये है हमारे लिए बहुत ज़ोरदार बैंक, ठीक है, और प्राइवेट बैंक है, और प्राइवेट बैंक का तो आपको परफॉर्मेंस पता ही है कि किस प्रकार से। अब टॉप क्वालिटी की चार बैंक देखने को मिलती है प्राइवेट में। आप एच डी एफ सी की बात कर लो, कोटक की बात कर लो, ठीक है, एक एक्सिस की बात कर लो, एक आईसीआईसीआई की बात कर लो। ये चारों बैंक अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो आपको बहुत अच्छा रिटर्न मिलेगा लॉन्ग टर्म में, ठीक है, क्योंकि इन्होंने प्रीवियस में भी अपने शेयर होल्डर को बहुत जोरदार रिटर्न दिया है। तो बिल्कुल भी दोस्तों हमें इन चारों बैंकों को इग्नोर नहीं करना चाहिए, ठीक है। इन चारों बैंकों की हल्की हल्की क्वांटिटी भी अगर आप अपने पोर्टफोलियो में रख लोगे तो आपको बहुत अच्छा रिटर्न ये लॉन्ग टर्म में देके जाएगी, ठीक है। तो ये था आप लोगों के लिए एक best and best update, best and best stock, ठीक है। तो इस वीडियो को लाइक करेगा, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेफिनेटली कल की डेट में ये Stock पूरे MARKET को हिला सकता है, और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो थैंक यू दोस्तों।